गुड मॉर्निंग क्लास आज का टॉपिक है phase diagram of CO2 okay तो हम यहाँ पे CO2 का फेज डायग्राम देखेंगे तो आपको CO2 का फेज डायग्राम कुछ इस तरह से दिखाई देगा। ये आपका प्रेशर हो गया, ये आपका टेम्परेचर हो गया। यहाँ से ये जो कर्व गया है, इस कर्व के अंदर का जो रीजन होता है, यहाँ पे CO2 solid state में होगा। इस वाले कर्व के अंदर जो रीजन होगा, यहाँ पे CO2 आपको लिक्विड स्टेट में होगा और यहाँ पे CO2 आपको क्या होगा, गैसियस स्टेट में मिलेगा। आइए इसको वन बाय वन पिस्टन के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। जब हम पिस्टन के थ्रू चीजों को समझने की कोशिश करते हैं तो चीजों को समझना क्या हो जाता है, आसान हो जाता है। ठीक है, और यहाँ पे ये जो मेरा पॉइंट है ये क्या है, ट्रिपल पॉइंट है। ट्रिपल पॉइंट एक ऐसा पॉइंट होता है जहाँ पे हमें तीनों फेज एक साथ मिल सकते हैं। ठीक है, तो अगर हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं, यहाँ ए से लेके बी पॉइंट तक, इसको बोला जाता है सब्लिमेशन कर्व। क्यों बोला जाता है? अगर हम यहाँ पे एक पिस्टन ड्रॉ करें और उसमें हमने क्या रख दिया, एक सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड रख दिया है। ठीक है, तो यहाँ पे इस कर्व के, इस कर्व में किसी कहीं भी अगर पॉइंट हमारा आता, सपोज हमारा पॉइंट यहाँ पे आया है, तो क्या होगा, यहाँ पे ये जो कार्बन डाइऑक्साइड सॉलिड स्टेट में है वो इक्विलिब्रियम होगा किसके साथ, गैस के साथ, क्योंकि ये रीजन गैस का है और ये रीजन सॉलिड का है। तो अगर लाइन पे कोई पॉइंट आता है, कर्व पे कोई पॉइंट आता है, तो उसमें दो फेजेस होंगे। ठीक है, एक सॉलिड और एक गैस। ठीक है, तो अगर यहाँ पे फेज दो हो रहे हैं तो यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या हो जाएगा, वन। डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने का फॉर्मूला होता है F is equal to C minus P plus two. P यहाँ पे फेज है, सी यहाँ पे कंपोनेंट है। कंपोनेंट आपका वन है और फेज आपका क्या है, यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट पे फेज आपका क्या है, टू है। ओके, तो अब आगे समझने की कोशिश करते हैं। अच्छा, एक चीज और देखते हैं, यहाँ पे आ, क्या हो रहा है, जो हमारा सॉलिड है वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, गैस में कन्वर्ट हो रहा है। उसका रीजन ये है कि यहाँ पे प्रेशर बहुत लो है और टेम्परेचर भी क्या है, बहुत लो है। इस रीजन के अंदर ही तो टेम्परेचर है, तो टेम्परेचर भी लो है और प्रेशर भी यहाँ पे लो है। लो प्रेशर यानी आप समझते हो, लो प्रेशर का मतलब होता है, लो प्रेशर यानी गैसियस स्टेट का बनना और लो टेम्परेचर यानी सॉलिड स्टेट का बनना। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, यहाँ पे डायरेक्ट क्या हो रहा है, सब्लिमेशन स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, अच्छा अगर हम इस पॉइंट से थोड़ा सा ऊपर जाएँगे, ठीक है, ऊपर जाना स्टार्ट करते हैं, तो इस पूरे के पूरे रीजन में ये जो यहाँ इस, इस वाले पॉइंट से हम लोग थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश करते हैं, तो इस पूरे के पूरे रीजन में जो हमारा CO2 होता है वो किस स्टेट में होता है, वो सॉलिड स्टेट में होता है। फिर आपका प्रेशर कुछ भी होने दो और टेम्परेचर कुछ भी होने दो।
ठीक, अब इस ग्राफ से थोड़ा सा जब हम नीचे आएँगे, इस साइड में जाएँगे, ठीक है, तो इस साइड में आते ही यहाँ पे जो मतलब इसको नीचे आ जाओ, नीचे यहाँ पे इस साइड में जब हम आएँगे तो यहाँ पे ये जो CO2 है वो किस स्टेट में होगा, ये आपका गैसियस स्टेट में होगा। उस समय आपका टेम्परेचर कुछ भी हो सकता है और आपका प्रेशर क्या होना चाहिए, इसके थोड़ा सा क्या होना चाहिए, इसके ऊपर ही होना चाहिए, तभी ये गैसियस स्टेट में होगा। इस लो टेम्परेचर से ऊपर होना चाहिए तभी ये गैसियस स्टेट में होगा। ठीक है, अगर इसके नीचे आपका प्रेशर है तो आप क्या करो, टेम्परेचर को थोड़ा सा क्या कर दो, डिक्रीज कर दो। अगर आप प्रेशर को बढ़ा रहे हो तो टेम्परेचर को उसी हिसाब से क्या करते जाओ, एडजस्ट करते जाओ। तो आपको जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो किस स्टेट में मिलेगा, वो सॉलिड स्टेट में मिलेगा। ठीक है, अब बात करते हैं इस रीजन की। इस रीजन में जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो क्या होता है, लिक्विड स्टेट में होता है। कैसे, हमने क्या किया, प्रेशर को हमने यहाँ से बढ़ा दिया, सॉरी हमने टेम्परेचर को बढ़ा दिया, इंक्रीज कर दिया, और हमने क्या कर दिया, प्रेशर को भी इंक्रीज कर दिया। तो ये जो क्रॉस सेक्शन एरिया होता है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे हमारा जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो सिर्फ और सिर्फ लिक्विड स्टेट में मिलता है। अब अगर आपको कार्बन डाइऑक्साइड को लिक्विफाई करना है, अगर आप प्रेशर इंक्रीज नहीं करना चाहते, जैसे हमने यहाँ से क्या किया, हमने यहाँ से प्रेशर को क्या किया, इंक्रीज किया है। ठीक है, मान लो हम चाहते हैं कि हम प्रेशर को इंक्रीज ना करें और हमारा कार्बन डाइऑक्साइड लिक्विफाई हो जाए, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें टेम्परेचर को थोड़ा सा डिक्रीज करना पड़ेगा और प्रेशर को बहुत हल्का सा क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। तो अपना पॉइंट कहीं यहाँ पे ले आओ, इस पॉइंट पे ले आओ, थोड़ा सा टेम्परेचर को डिक्रीज कर दो, प्रेशर को हल्का सा इंक्रीज कर दो, तो ये भी क्या हो जाएगा, आपका CO2 क्या हो जाएगा, लिक्विफाई हो जाएगा। ठीक है, तो देखो ये जो फेज रूल का डायग्राम होता है, ये फेज रूल का फंडा जो होता है, ये हमें कहीं ना कहीं बताता है कि हमें चीजों के साथ कैसे टेम्परेचर और प्रेशर को एडजस्ट करना है, कैसे हम टेम्परेचर और प्रेशर को खेल के पर्टिकुलर चीज को लिक्विड, सॉलिड या गैस में कन्वर्ट कर सकते हैं। इस पॉइंट, इस कर्व पे अगर कोई पॉइंट होगा तो यहाँ पे इक्विलिब्रियम किसके किसके बीच हो रहा है, carbon solid carbon dioxide solid और कार्बन डाइऑक्साइड गैस के बीच में। इस फ्यूजन कर्व पे अगर कोई पॉइंट है इक्विलिब्रियम में तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड सॉलिड और कार्बन डाइऑक्साइड लिक्विड के बीच में क्या है, इक्विलिब्रियम है। इस पॉइंट पे अगर कोई कर्व है तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड लिक्विड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस के बीच में क्या है, इक्विलिब्रियम है, ये है। ठीक है, अब एक चीज और समझ लेते हैं।
कि वो क्या बोलते हैं, डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करें तो इस पर्टिकुलर रीजन में आपका जो फेज है वो सिंगल फेज है, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी आएगी, वन। इस लाइन पे या इस लाइन पे या इस लाइन पे अगर हम डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालेंगे तो इन पर्टिकुलर लाइन पे डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी आने वाली है, क्योंकि यहाँ पे फेज दो है तो डिग्री ऑफ फ्रीडम वन आने वाली है। ठीक है, फिर आगे की बात करते हैं। अगर हम इस रीजन की बात करें तो यहाँ पे फेज क्या है, दो है, तो यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी आ जाएगी, फेज कितनी है, वन है, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी। ठीक है, तो मतलब अगर आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम दो निकल रहा है तो हमें टेम्परेचर और प्रेशर दोनों पर लाना पड़ेगा, और अगर आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम वन निकल रहा है तो हमें सिर्फ और सिर्फ क्या बताना पड़ेगा, तो हमें सिर्फ और सिर्फ एक ही बताना पड़ेगा, या तो हम टेम्परेचर बता दें या फिर हम प्रेशर बता दें। लेकिन अगर इस ट्रिपल पॉइंट पे हम डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करें तो ट्रिपल पॉइंट पे फेज कितने हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे, तो वहां पे डिग्री ऑफ फ्रीडम जीरो हो जाएगी। इसका मतलब हमें ट्रिपल पॉइंट पे टेम्परेचर या प्रेशर कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है। ट्रिपल पॉइंट पे टेम्परेचर जो होता है वो minus fifty degree seven degree Celsius और प्रेशर जो होता है वो कितना हो जाता है, five point two eight T M. Okay, I think आपको समझ में आया होगा। Thank you.